Facebook performance bonus से earning कैसे बढ़ाएं मुझे पता है कि आपको Facebook के उपर bonus का option मिल गया है मेरे वीडियोज को देखकर आपने उसको बिलकुल सही तरीके से setup भी कर लिया है लेकिन आपका फिर भी earning नहीं हो रहा है और आपका Facebook bonus से $2, $3, $4, $5 बस इतना ही earning हो रहा है मतलब बहुत ज़्यादा कम आपका earning हो रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे trick बताने वाला हूँ जिसको अगर आप सही तरीके से सीख लेते हो समझ लेते हो तो भाई आप Facebook पर performance bonus की earning को 5-10 गुना तक बढ़ा सकते हो और भाई आप Facebook से आप लाखो रुपईया आने की धुन के रुपईया कमा सकते हो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा important होने वाला है इसलिए मेरी बातों को कान खोल कर सुनिएगा और ध्यान से समझेगा ताकि आप भी Facebook से अच्छे खासे पैसे कमा पाएं वीडियो बहुत ज़्यादा important होने वाला है इसलिए वीडियो को like करके एक प्यारा से comment कर दीजेगा बिने time waste किये चलिए आज की इस वीडियो को सुरू करते है तो देखिए सबसे पहले Facebook के खेला को समझेगा वही पर सारा trick चुपा हुआ है सबसे पहले जब Facebook performance bonus देना सुरू किया था उस समय फेस्बुक performance bonus के ताथ आपको 500 डॉलर ही मिलता था और उस समय तगड़ा earning होता था लेकिन Facebook इसको update किया उसके बाद Facebook सबको 1000 डॉलर का bonus देने लगा और क्या किया कि earning थोड़ा कम कर दिया उसके बाद Facebook एक और update किया उसके बाद सबको 15-1500 डॉलर फेस्बुक bonus देने लगा performance bonus और भाईया जो वीडियो पर व्यूज के अनुसार देता था वो और ज़्यादा कम कर दिया उसके बाद recent में एक update आया जिसमें Facebook बोला कि भाईया अब हम multiple creator को Facebook performance bonus का option देंगे और उसको unlimited bonus कमाने का मौका देंगे मतलब उसका कोई limit नहीं है आपके वीडियो पर जितना ज़्यादा view जाएंगे जितना ज़्यादा reaction जाएंगे उतना ज़्यादा आपका earning होगा लेकिन मैं आपको reality बता हूँ जैसे जैसे Facebook ने dollar increase किया है वैसे वैसे Facebook performance bonus से पैसा देना कम कर दिया है तो भाईया इसको हम increase कैसे करें तो इसको increase करने का कुछ trick होता है जिसको follow करके आप इसको increase कर सकते हो तो सबसे पहले ध्यान से समझेगा अगर आप अपने Facebook के उपर reel डालते हो या फिर a story डालते हो तो भाईया Facebook performance bonus से आपका earning नहीं बढ़ेगा और Facebook ने साप साप link रखा है कि performance bonus में आपको reel और a story पर पैसा नहीं मिलेगा देना है मतलब अगर आप 15 से 20 सेकेंड की reel को बना रहे हो तो भाईया उस reel को आपको घीच कर भाईया 35 से लेकर 45 सेकेंड या फिर 1 मिनट तक लेकर जाना है अगर आप songs के उपर reel बनाते हो तो भाईया अभी आप रुख जाओ आपको songs से ओपर reel को नहीं बनाना है अब आपको क्या करना है original sound में आपको reel बनाना है reel बनाने के बाद अब आपको एक और तितिमा क्या करना है उसको reel mode में न अपलोड करके उसको long videos के mode में आपको upload कर देना है जी हाँ जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको follow कीजेगा उसके बाद देखिएगा 10 से 15 गुना अगर earning नहीं बढ़ा तब आप मेरे को आकर comment कीजेगा दोबारा से इस वीडियो पर तो आपको कुछ नहीं करना है original sound पे reel बनाना है और reel के duration को थोड़ा सा बढ़ा देना है और उसको बढ़ाने के बाद उसको reel वीडियो में न अपलोड करकर direct facebook के उपर जाईएगा page या profile को login कर लिजेगा और post के उपर click करके ऐसे करके आप वीडियो जो सीधा का सीधा upload कर दीजेगा और जो वीडियो आपने create किया है वो वीडियो कुछ ऐसा engaging होना चाहिए trending topic पर होना चाहिए जिससे लोग आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा share करे और ज़्यादा से ज़्यादा comment करे कुछ ऐसा तितिम्मा आपको अपने वीडियो के उपर लगाना है अब बात कर लेते हैं दूसरे ट्रिका अगर भाई आपके वीडियो ज़्यादा से अर्निंग कैसे होगा तब उस अवस्ता में आपको कुछ नहीं करना है आपको अपने फेस्बुक के उपर copy paste करना है अब बोलोगे सर आप copy paste के लिए मना करते हो तो भाई हम copy paste कैसे कर सकते हैं तो देखिए उसका एक तरीका होता है वीडियो ज़को copy paste नहीं करना है अब आपको अपने फेस्बुक के उपर motivational photos को upload करना है आपको कुछ ऐसे photos को upload करना है जो क्यों unique होता है या फिर कुछ ऐसे photos को upload करना है जो trending हो या फिर motivational हो trending photo या फिर motivational photo तो बहुत ज़्यादा वाइरल होते हैं ठीक है तो आपको कुछ नहीं करना है ट्रेंडिंग और मोटिवेशनल फोटोज को अपलोड करना है लेकिन जहां से भी आप फोटोज को लीजेगा उस फोटो में थोड़ा बहुत आप एडिटिंग कीजेगा फोटो में एडिटिंग नहीं होना चाहिए और रेगुलर आपको पर डे 5-6 फोटोज को अपलोड करना है अगर आपका कोई भी फोटो वाइरल होता है उससे आपका फाड के अर्निंग होगा और आपका जो अर्निंग है ना वो भाइया 5-10 गुना एंकरेज हो जाएगा तो चलिए अब बात कर ले बहुत जादा मेहनत करके तितिम्मा करके वीडियोज को बनाते हो और रेगुलर वीडियोज को नहीं बना पाते हो तो आपको कुछ नहीं करना है जो आप लॉंग वीडियोज को अपलोड कर रहे हो उस वीडियो में थोड़ा सा एडिटिंग करना है और वीडियोज को काट कर छोटा छोटा कर देना और उसके बाद आपको part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6 ऐसे करके आपको अपने वीडियोज को upload करना है मतलब जो आपका वीडियो 15 मिनट का हो रहा है उस वीडियो से भाईया 5-6 क्लिप को निकाल लेना है और वीडियोज को 2-3 मिनट काट काट कर आपको part by part upload करना है और वीडियोज में proper title, proper thumbnail, proper description के साथ आपको अपने वीडियोज को upload करना है और वीडियोज का theme कुछ ऐसा लेके चलना है जिससे कुछ suspense create हो और कुछ ऐसा unique चीज अपने वीडियोज में कीजेगा जिससे लोग आपकी वीडियोज को share करने को मजबूर हो जाए लोग आपकी वीडियोज पर comment करने को मजबूर हो जाए या फिर आप अपने वीडियोज में कुछ ऐसा question पूछ सकते हो जिससे लोग आपके comment box में आकर आपको जवाब दे क्योंकि आपको पता है कि वीडियोज की अनुसार तो performance bonus पैसा देता ही देता है उसके साथ आपकी वीडियोज के reactions को देखता है उसके साथ आपकी वीडियोज को share को देखता है उस हिसाब से facebook bonus से आपका earning increase होता है तो अगर आपको तीनों में से जो भी trick आपको पसंद आया है उस पर आप अभी से काम करना शुरू कर दो अगर आप उस पर काम करना शुरू कर देते हो तो जो आपका facebook bonus से earning हो रहा ना उसमें आपको definitely benefit मिलेगा और आपका earning 5 से 10 गुना increase हो जाएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें subscribe कर दिजेगा वाई दिवे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद